शौर्ट स्टोरी इन हिंदी गधे की परच्छाए एक बैपारी ने बाजार से कुछ सामान खरीदा सामान भारी होने के कारण उसने उसे छोड़ने के लिए एक गधा भी किराई पे लिया गधा के मालिक भी साथ था गर्मियों का दीन थे और दोनों चलते चलते ठक गए थे इसलिए वे एक जगे बैठ के आराम करने लगे और गधे की परच्छाए देखकर बेवारी उसमें बैठने लगा अचानक गधे का मालिक चिखा हटो यहां से मैं ने तुम्हें गधे किराई पे दिया है उसकी परच्छाए नहीं परच्छाए पर मेरा हाख है इस बात को लेकर दोनों में बहस चिर गए उन्हें लड़ते देखकर गधे ने सोचा सुनेरा मौका है दोनों लड़ाई में उ चाफ वहां से भाग निकला। सिक्सा दो लोगों की लड़ाई में तिसरा फाइदा उठा लेता है धन्य बात मेरे पीओ दोस्तों